नमस्कार, मैं अरुण शास्त्री आप सभी लोगों का अपने YouTube channel truth of astro life पर स्वागत करता हूं। और आज का विषय है त्रयोदशी के दिन यम के निमित्त दीपदान करने का महत्व क्या है, दीपक जलाने में किन नियमों का पालन करें। स्कंद पुराण में वर्णन है, कार्तिक स्यासिते पक्षे त्रयोदश्याम निशामुखे यम दीपम बहिर्दद्याद अपमृत्युर्विनश्यति। कार्तिक कृष्ण पक्ष त्रयोदशी के दिन सायंकाल घर के बाहर यमदीप यमदेव के निमित्त दीप रखने से अपमृत्यु अर्थात अकाल मृत्यु का निवारण होता है। मान्यता है कि जो लोग आज के दिन दीपदान करते हैं उन्हें यमराज के दंड का सामना नहीं करना पड़ता है और अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है। एक बार यमदूतों ने यमराज को बताया कि महाराज, अकाल मृत्यु से हमारे मन भी पसीज जाते हैं। यमराज कहते हैं क्या करें, ये तो विधि का विधान है, लेकिन एक उपाय है, धनतेरस के दिन पूजन एवं दीपदान करने से अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है। आइए अब जानते हैं कि दीपक जलाने में किन नियमों का पालन करें। सर्वप्रथम आटे का चौमुखा दीपक बना लें। कहीं कहीं गोबर का भी चौमुखा दीपक जलाने का नियम है, तो जैसा भी हो आप चौमुखा दीपक बना लें। उसमें काले रंग के बत्ती का प्रयोग करें। काला कपड़ा का बत्ती बना लें या काला सूता का बत्ती बना लें। उस दीपक में सरसों तेल डालकर दीपक को घर से दक्षिण दिशा की ओर रखें। दीपक के नीचे काला तिल रखें और उस काले तिल के ऊपर उस दीपक को रखें। दीपक प्रज्वलित कर दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके ओम यमाय नमः का जप तेरह बार करें, क्योंकि दस दिक्पाल में दक्षिण दिशा के स्वामी स्वयं यमराज हैं। और अकाल मृत्यु को दूर करने के लिए आप त्रयोदशी के दिन इन नियमों का पालन अवश्य करें। धन्यवाद।